Hello and welcome to our channel. Bharat और इंग्लैंड के बीच मैनचेस्टर में होने वाला टेस्ट मैच कोरोना के खौफ के कारण रद्द कर दिया गया है। टेस्ट मैच के रद्द होने के लिए टीम इंडिया, BCCI और IPL को जिम्मेदार ठहराया जा रहा है, लेकिन इंग्लैंड के पूर्व कप्तान नासिर हुसैन की राय अलग है। नासिर हुसैन का कहना है कि टेस्ट मैच के रद्द होने की असली वजह क्रिकेट का चल रहा व्यस्त शेड्यूल है, ना कि भारतीय टीम। उन्होंने कहा कि व्यस्त शेड्यूल के चलते सब बखेड़ा खड़ा हुआ है। उनका ये भी मानना है कि इन सब मामलों में सबसे ज़्यादा नुकसान हमारे दर्शकों का होता है, जिनके बारे में कोई कभी नहीं सोचता। नासिर हुसैन ने लिखा, शुक्रवार को घटी असाधारण घटनाओं की वजह से मुझे जिसके लिए सबसे ज़्यादा बुरा लग रहा है वो लोगों का समूह है जो ज़्यादा सम्मान पाने के हकदार हैं, फैंस। और कहानी का असली विलन भारत नहीं बल्कि क्रिकेट का दयाहीन शेड्यूल है। नासिर हुसैन ने भारत और इंग्लैंड सीरीज के खत्म होने के चार दिन बाद ही शुरू होने वाले IPL को भी इस फैसले की एक बड़ी वजह बताया। उन्होंने कहा कि जैसे ही पर्यटकों के दल में कोविड घुसा, उसके बाद कुछ फैसले इसी IPL टूर्नामेंट को लेकर किए गए। उन्होंने कहा कि जैसे ही पर्यटकों के दल में कोविड घुसा, उसके बाद कुछ फैसले इसी IPL टूर्नामेंट को लेकर किए गए। और यह भी याद रखना योग्य बात है कि भारत हमेशा से इस मैच मैनचेस्टर टेस्ट के IPL के इतने पास होने को लेकर चिंतित था। इसी तरह की स्पोर्ट्स अपडेट देखते रहने के लिए हमारे चैनल khel factory को सब्सक्राइब करें। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें एंड कमेंट करें।